जय Bageshwar Dham Sarkar, जय बालाजी सरकार। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि नवरात्रि का चौथा दिन कब लग रहा है? 29 सितंबर 2022 को, और इसी दिन विनायकी चतुर्थी का व्रत भी पड़ रहा है। दोस्तों, ये नवरात्रि का जो चौथा दिन पड़ रहा है, जिस दिन विनायक चतुर्थी व्रत भी पड़ रहा है, इस दिन आप एक ऐसा विशेष उपाय कर सकते हैं जिस उपाय को करने से आपके जीवन में अगर कोई ऐसी समस्या है जिसका आपको कोई भी निराकरण नहीं मिल रहा है, आपके घर में पैसों की बहुत ज़्यादा समस्या है, कोई बच्चा है जो पढ़ता नहीं है, या कोई ऐसी समस्या है जो कि आप किसी को बता नहीं सकते, बस आपको वो समस्या जल्द से जल्द ठीक करवानी है, तो दोस्तों उसके लिए नवरात्रि के ये चौथे दिन का विशेष उपाय ज़रूर करना। इस उपाय को आप लोग सुबह से लेकर शाम के बीच में कभी भी कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों नवरात्रि में किया गया हर उपाय आपको बहुत ही विशेष फल देने वाला है, इसलिए हम आपको ये उपाय बता रहे हैं। तो दोस्तों आपको करना क्या है, इसी नवरात्रि के चौथे दिन मतलब 29 सितंबर 2022 को क्या करना है, आपको 9 शमी पत्र लेना है, ठीक है। 9 शमी पत्र के साथ में आपको एक घी का दीपक तैयार करना है, आटे का, ठीक है। एक आटे का दीपक ले लो, उसमें गोल बाती रखकर उसमें घी डाल दो, ठीक है। जलाना नहीं है, बस तैयार कर लेना है। तो 9 शमी पत्र, शमी पत्र कौन से होते हैं, जिसमें छोटी छोटी पत्तियाँ होती हैं जो कि शिवलिंग को समर्पित होता है, शिव जी को समर्पित होता है, ठीक है। तो 9 शमी पत्र लेकर और एक घी का दीपक तैयार करके आपको यही चौथे दिन, नवरात्रि के चौथे दिन शिव जी के मंदिर जाना है प्रातःकाल सुबह सुबह। आप चाहें तो शाम तक भी ये उपाय कर सकते हैं, पर सर्वश्रेष्ठ रहेगा कि सुबह के समय ही आप इस उपाय को कर लें। तो दोस्तों अब आपको शिव जी के मंदिर पहुंचना है। शिव जी के मंदिर जैसे ही आप लोग पहुंचते हैं तो सबसे पहले आपको अपने 9 शमी पत्र में से 5 शमी पत्र अलग निकाल लेना है। यह 5 शमी पत्र को आपको शिवलिंग के ऊपर एक गणेश जी का स्थान होता है, उस जगह पर समर्पित करना है। गणेश जी का स्थान कहाँ होता है, जो शिवलिंग होती है, जो जलाधारी होती है, जलाधारी के जो सीधे हाथ का स्थान होता है, तो उस स्थान पर आपको 5 शमी पत्र समर्पित करना है। अब आपके पास 4 शमी पत्र बचे हुए हुए होंगे, उनमें से 3 शमी पत्र आपको और निकालना है जो कि आपको शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। अब आपके पास एक शमी पत्र बचा हुआ होगा और एक घी का दीपक बचा हुआ होगा। तो अब आपको आ जाना है शिव जी के मंदिर की चौखट पर। अंदर ही खड़े होकर देखना है कि आपका उल्टा हाथ कौन सा है। उस उल्टे हाथ की चौखट पर बची हुई एक शमी पत्र आपको समर्पित करना है। उसी शमी पत्र के साइड में जो आप एक घी का दीपक गोल बाती का घी डालकर तैयार कर कर लाए हैं, उसे उसी शमी पत्र के साइड आपको उस दीपक को जला देना है। और वहीं पर बैठकर आपके जीवन में जो दुख समस्या चल रही हो, परेशानी चल रही हो, आपको भगवान शिव से वो बोल देना है। कोई काम रुक रहा है, अटक रहा है, कोई पैसा नहीं दे रहा है, पैसों की समस्या हो रही है, जो दुख समस्या हो वो भगवान शिव से दीपक जलाने के बाद गणेश जी का मोरध्वज मयूरध्वज गणेश जी का नाम लेकर आपको बोल देना है। निश्चित ही आपकी वह दुख समस्या बहुत जल्द दूर हो जाएगी इसी नवरात्रि में। नवरात्रि में आप जो भी उपाय करते हैं उसका आपको बहुत ही विशेष फल ज़रूर मिलता है। इस उपाय करने में आपको कोई भी समस्या आती है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। जय Bageshwar Dham Sarkar, जय बालाजी सरकार, जय बागेश्वर महादेव।